नीति इसका दो हज़ार बीस में आया और इसमें कई बातें कही गई हैं, लेकिन कुछ चैप्टर फोर और चैप्टर तेईस में <clears throat> आप पाएंगे कि भाषा से संबंधित जितने भी बिंदु हैं उनका उल्लेख किया गया है। वो N E P twenty twenty में है, दो अध्यायों में है। और पहला ये है अध्याय, उसमें तो ये बताया गया है कि भाषा किस स्तर पर पढ़ाई जाए और उसके क्या उपादान होंगे, यानी क्या इंग्रेडिएंट्स होंगे, किस तरह से भाषा का शिक्षण हो, भाषा में शिक्षण और भाषा के माध्यम से शिक्षण, दोनों का ही इसमें उल्लेख है और उस पर जोर दिया गया है। और जो चैप्टर तेईस में जब भाषा की बात होती है तो वहाँ पर जो हमारी क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं, जिनको शास्त्रीय भाषाएं कहते हैं, जैसे संस्कृत, तमिल, उड़िया, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा वगैरह भाषाएं हैं, उनका उल्लेख है। <clears throat> एक मिनट। और उसमें यह भी है कि आ, अंत में ये कहा गया है कि सभी भाषाओं में चूंकि संस्कृति जो है समाहित है, भाषा और संस्कृति को आप अलग नहीं कर सकते। और जब संस्कृति की बात होती है तो संस्कृति का मतलब ये नहीं है कि हम आ, क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, किस तरह का कपड़ा वगैरह, उसमें हमारे विचार भी आते हैं, हमारे जो विश्वास है, बिलीफ सिस्टम है, वो भी आते हैं, धर्म भी आते आती है, कलाएं आती हैं। इन सब का उल्लेख किया गया कि भाषा में संस्कृति को कैसे समाहित किया जाए, कैसे इंटीग्रेट किया जाए, ताकि बच्चे का जो है समग्र विकास हो, उसका कंप्लीट डेवलपमेंट हो, मेंटल भी और वैचारिक भी और शारीरिक ऑफ कोर्स वो तो रहेगा ही। तो कुल मिला के ये है उसकी समरी। और जब भाषा की बात होती है तो उसमें सबसे पहले ये कहा गया है कि जहाँ तक संभव हो वो मातृभाषा और जो घर की भाषा है और उसमें शिक्षा हो कम से कम <clears throat> पाँच साल तक, और पाँच साल के बाद भी अगर पांचवी क्लास के बाद भी चाहें तो बच्चों को मातृभाषा या घर की भाषा से आ, उसके माध्यम से हम पढ़ाना, थोड़ा आवाज़ थोड़ा कम कीजिए, हाँ धीरे, तो आ, उसको पढ़ाना जारी रख सकते हैं। तो ये तो इसी से सब कुछ संबंधित है कि शिक्षा का माध्यम और जो भी अन्य कार्य हैं शिक्षा में वो मातृभाषा और घर की भाषा में पहले होना चाहिए, फिर आगे चलकर क्लास पाँच के बाद चाहे तो आप आठ तक या आठ के बाद भी उसको हम कंटिन्यू कर सकते हैं। ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है। दूसरा स्लाइड तीन पे जाइए, अगले स्लाइड में।
और चूँकि हम जानते हैं कि हमारा जो शिक्षा व्यवस्था है हमारी, उसमें अभी तक ये है कि टेक्स्ट बुक आधारित है, उसमें लिसनिंग स्पीकिंग का, सुनने का, बोलने का, तकनीक का उपयोग करने का उसकी कम व्यवस्था है। इसलिए ज़्यादातर हम टेक्स्ट बुक पर टेक्स्ट बुक पर ही आधारित हमारी शिक्षा नीति अभी तक चलती रही है। इसीलिए जोर दिया गया है कि जो टेक्स्ट बुक हो वो हाई क्वालिटी की हो, उसकी गुणवत्ता बहुत अच्छी होनी चाहिए। और सिर्फ भाषा की टेक्स्ट बुक नहीं, बल्कि जो अन्य विषय हैं जैसे विज्ञान, गणित वगैरह, उसकी भी जो टेक्स्ट बुक हो वो भी उच्च गुणवत्ता वाली हो, यानी हाई क्वालिटी टेक्स्ट बुक हो और मातृभाषा और घर की भाषा में उसको उपलब्ध कराया जाए। तो एक ये हुआ। फिर आगे चलकर इसमें कहा गया है कि language जो है वो टीचर और छात्र के बीच का संबंध भी स्थापित करता है, यानी जो टीचर कौन सी भाषा का प्रयोग करता है और छात्र जो जिस भाषा का प्रयोग करता है उसमें संबंध होता है, क्योंकि छात्र भाषा के माध्यम से ही सब कुछ समझते हैं। इसीलिए अगर मान लीजिए शिक्षक की भाषा अलग है, शिक्षा की भाषा अलग है और छात्रों की भाषा अलग है, तो उसमें भी सामग्री उपलब्ध कराई जानी चाहिए। अगला स्लाइड। और आप सभी जानते हैं, जैसा मैंने पहले ही कहा कि भाषा जो आ, सीखता है बच्चा, कभी भी आ, जो हम कहते हैं उसको कि अक्वायर करता है बच्चा जो है, हम सभी मनुष्य जो हैं वो भाषा को अक्वायर करते हैं, अर्जित करते हैं। हाँ जी, स्पीड ठीक है मेरी? मैं बहुत तेज तो नहीं बोल रहा हूँ?
यस सर, ठीक है।
हाँ, ओके ओके, हाँ हाँ।
ठीक है, ठीक है सर।
तो भाषा में जैसा कि हम जानते हैं कि जब मातृभाषा हम अर्जित करते हैं तो अपने माँ बाप से, भाई बहन, रिश्तेदारों से पहले बच्चा सुनता है और छः सात साल में छः सात महीने की उम्र से वो कुछ कुछ स्वर का, व्यंजन का प्रयोग करता है, जैसे आ आ उ जा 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 डा डा ऐसे करके। और फिर उसके बाद जो है सुन सुन कर ही फिर वो बोलता है और लिखना पढ़ना बाद में आता है। तो भाषा में सबसे ज़रूरी है कि उसको कान से कुछ भाषा सुनाई जानी चाहिए ताकि बच्चे का दिमाग जो है उसको ग्रहण करे और फिर बच्चा बोले, बाद में लिखना पढ़ना आना चाहिए। लेकिन हमारी जो व्यवस्था आज तक रही है उसमें लिखने पढ़ने पर पहले जोर दिया गया और सुनने और बोलने पर बहुत कम होता है, ज़्यादातर टेक्स्ट बुक आधारित होता है। और लिखना पढ़ना जो है वो आप क्लासरूम के अंदर आ, कर सकते हैं, लेकिन सुनना और बोलना वो बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते। इसलिए टेक्नोलॉजी की आवश्यकता होती है। तो टेक्नोलॉजी होने से क्या होता है, जैसे ऑडियो का प्रयोग, वीडियो का प्रयोग, लेसन्स का भी, या फिल्म के क्लिप्स दिखाना, या किसी नाटक का, संगीत का प्रयोग कर सकते हैं। तो एक ही सोर्स से सभी छात्र जो है उसमें सम्मिलित हो सकते हैं, शामिल हो सकते हैं। इसलिए तकनीक का इस्तेमाल भाषा शिक्षण में बहुत आवश्यक माना गया और इस पर जोर दिया गया है। इसके बाद कहा गया है कि थ्री language फार्मूला वो जारी रहनी चाहिए और इसको इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए। थ्री language फार्मूला यानी कि मातृभाषा में शुरू में ज्ञान दिया जाएगा बच्चे को मातृभाषा के माध्यम से, और जब मान लीजिए विज्ञान का या गणित की शिक्षा क्लास दो या तीन तक आप मातृभाषा के माध्यम से कर रहे हैं, उसी समय जो अन्य भाषा है, दूसरी या तीसरी भाषा है, उसका ओरल यानी मौखिक भाषा का ज्ञान देना भी शुरू कर दें, और दूसरी तीसरी भाषा मातृभाषा के बाद। तो क्या होगा कि मातृभाषा से चलते चलते सब कुछ मातृभाषा में होगा शुरू में, और साथ साथ द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा का शिक्षण भी होगा। और चूंकि द्वितीय भाषा सीखने में और उसका एकेडमिक यूज करने में कम से कम पाँच साल लगते हैं किसी भी व्यक्ति को, तो अगर दूसरी या तीसरी कक्षा में आपने दूसरी भाषा को इंट्रोड्यूस कर दिया, तो जब बच्चा मान लीजिए क्लास सात या आठ में है, तो पाँच साल के अंदर दूसरी भाषा में, तीसरी भाषा में बच्चा प्रोफिशिएंट हो जाएगा, यानी वो उस भाषा का इस्तेमाल आ, हर क्षेत्र में अपने आप कर सकता है, चाहे लिखना हो, पढ़ना हो, बोलना हो, सुनकर समझना हो। तो दूसरी तीसरी भाषा में जब बच्चा प्रोफिशिएंट हो जाएगा, तब अगर क्लास सात, आठ या नौ में शिक्षा का माध्यम बदल भी जाएगा तो क्या होगा, बच्चे को कोई परेशानी नहीं होगी, यानी आसानी से उस भाषा में वो काम कर लेगा। जैसे मान लीजिए आपने गणित, विज्ञान और ई वी एस की शिक्षा जो है बच्चे को मातृभाषा गुजराती में आपने दी उसको, और क्लास तीन तक आते आते बच्चे ने अंग्रेजी सीखना भी शुरू कर दिया, हिंदी सीखना शुरू कर दिया। दो भाषाएं कोई भी हो सकती हैं, अंग्रेजी के अलावा कोई अन्य भाषा हो सकती है। तो पाँच साल में बच्चा जो है अगर सही ढंग से पढ़ाया जाए तो अंग्रेजी, हिंदी या किसी अन्य भाषा में भी पूरी तरह प्रोफिशिएंट हो जाएगा। और जब क्लास आठ में आकर मान लीजिए बड़े स्कूल में जाएगा, अगली कक्षा में जाएगा क्लास के आठ के बाद, तो वो अंग्रेजी या हिंदी माध्यम या किसी अन्य माध्यम से वो अपना सारा काम कर सकता है। इसीलिए कहा गया कि थ्री language फार्मूला जो है वो कंटिन्यू करेगा और उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। हमारे शिक्षा व्यवस्था में क्या हुई अभी तक कि थ्री थ्री language फार्मूला की बात तो की गई, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। ज़्यादातर ये रह गया कि आ, कई राज्यों में हुआ कि सिर्फ दो भाषाएं हैं, अंग्रेजी है और कागज पर दिखाने के लिए हिंदी या कोई अन्य राज्य की भाषा है। और कई जगह ऐसा हुआ कि हिंदी भी ले लिया, संस्कृत भी ले लिया और अंग्रेजी ले ली, लेकिन अन्य भाषाओं को हटा दिया गया।
और कई राज्यों में ऐसा पाया गया कि चार भाषाएं हो गई, बच्चे को अपनी मातृभाषा भी सिखाई जाती है, जैसे उत्तर पूर्व के राज्यों में नागालैंड, मिजोरम वगैरह में बच्चे को अंग्रेजी भी सीखनी है, हिंदी भी सीखनी है, और उसकी मातृभाषा के अलावा जो अन्य भाषा है, राज्य की भाषा है, ऑफिशियल language, वो भी सीखना है। तो चार भाषाएं हो गई, तो थ्री language फार्मूला ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। इसलिए ये बहुत जरूरी बिंदु इसमें है। तो पहला ये है कि मातृभाषा में शिक्षण कुछ सालों तक अनिवार्य रूप से क्लास पाँच तक सभी विषयों का अध्यापन हो, और उसके साथ साथ थ्री language फार्मूला को इम्प्लीमेंट किया जाए। और उसके पीछे जो उसकी आत्मा है थ्री language फार्मूला की, यही है। ये नहीं है कि आपने एक भाषा सिखाया बच्चों को और फिर आ, उसको उस भाषा को हटा दिया, फिर दूसरी भाषा सिखाने लगे, उस भाषा को हटा दिया, ऐसा नहीं है। तीन भाषाएं एक साथ चलेंगी और मातृभाषा से दूसरी भाषा में उसका ट्रांजिशन, उसका ट्रांसफर जो है वो हो जाएगा और बच्चा पूरी तरह से तैयार मिलेगा दूसरी भाषा में, तीसरी भाषा में सारा काम करने के लिए। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बिंदु N E P twenty twenty के हैं, जिस पर हम सबको काम करना है, चाहे नवोदय विद्यालय समिति हो, आ, उस नवोदय के स्कूल हों, या केंद्रीय विद्यालय संगठन के स्कूल हों, या सरकारी स्कूल हों, प्राइवेट हों, सभी को इस पर काम करना है। अगला स्लाइड सर जा सकते हैं आप जी। इसके बाद ये कहा गया कि संस्कृत की शिक्षा भी होनी चाहिए, उसकी व्यवस्था भी वो सभी स्तर पर होना चाहिए। थ्री language फार्मूला में या तो आ जाए संस्कृत भारतीय भाषा के रूप में, या तीन भाषाओं के अलावा संस्कृत आ जाए। और उसका उद्देश्य ये है कि आप सभी जानते हैं जो हमारी भारतीय भाषाएं हैं, चाहे गुजराती हो, मराठी हो, पंजाबी हो, बांग्ला हो, असमिया हो, और इवन तिब्बत बर्मन भाषा परिवार की जो भाषाएं हैं, जैसे Manipuri है, बोडो है, या मान लीजिए ऑस्ट्रो एशियाटिक है, संताली, मुंडारी, सबका संबंध संस्कृत से है। संस्कृत की बेटियां नहीं है ये भाषाएं, ये बात सच है, लेकिन चूंकि संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है इस देश की, और संस्कृत एक जमाने में सारा सब कुछ संस्कृत में ही होता था, आज से तीन हजार, चार हजार, पाँच हजार साल पहले, इसलिए सभी भाषाओं का संबंध है, शब्द मिलते हैं उसके, और संस्कृत संस्कृति का वाहक भी है, व्हीकल भी है, तो इसीलिए संस्कृत की शिक्षा भी होनी चाहिए। अगला लीजिए सर। और संस्कृत के साथ साथ मलयालम, गुजराती, मलयालम, उड़िया, कन्नड़ा, तेलुगु, ये जो हमारी अन्य शास्त्रीय भाषाएं हैं, क्लासिकल भाषाएं हैं, उसका शिक्षण भी होना चाहिए। ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है इसमें।
आ, फिर ये भी कहा गया है कि जितनी भी भाषाएं हैं भारत में, आ, बड़ी भाषाएं हों या छोटी भाषाएं हों, आ, उनका ओरल यानी कुछ भाषाएं ऐसी हैं जिसकी सिर्फ मौखिक परंपरा है, उसमें साहित्य नहीं है, लेकिन उसकी शिक्षा की भी व्यवस्था होनी चाहिए जहां भी संभव हो सके, क्योंकि सभी भाषाओं में संस्कृति अलग अलग तरह से दिखाई पड़ती है। भाषाएं अलग होती है तो संस्कृति भी अलग होती है। संस्कृति के सारे पॉइंट नहीं, लेकिन कुछ पॉइंट्स होते हैं जहां पर अंतर होता है, क्योंकि भाषा और संस्कृति का अन्योन्याश्रय संबंध होता है, एक दूसरे पर निर्भर है भाषा और संस्कृति। तो भाषा अलग होगी तो संस्कृति भी अलग होगी, संस्कृति अलग होगी तो भाषा भी अलग होगी। इसीलिए सभी भाषाओं को, चाहे वो क्लासिकल language हो या एट्थ शेड्यूल की भाषाएं हों, उसके अलावा जितनी भी भाषाएं हैं सब में शिक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए और उसमें ओरल और रिटन दोनों का समावेश होना चाहिए। अगले स्लाइड पे चलिए। और एक इंडियन साइन language की बात की गई है इसमें कि कई हमारे देश में आ, आ, कई लाख बच्चे ऐसे हैं जो मूक बधिर हैं, यानी कई तो आ, बिल्कुल बोल नहीं सकते और कईयों के माता पिता नहीं बोलते होते हैं और इसके अलावा वो देख भी नहीं सकते, ऐसे भी छात्र हैं। तो साइन language इस्तेमाल करते हैं, यानी हाथ आंख उसके माध्यम से कि जाओ, जैसे हम लोग भी करते हैं सामान्य तौर पर, जाओ आओ और कितना हुआ, कहाँ जा रहे हो, नहीं होगा ऐसे। तो साइन language की अलग एक पद्धति है, तो उसको भी इसमें शामिल किया गया है कि वो बच्चे भी ना छूट जाएं जो बोल या सुन नहीं सकते। और अंत में सारी जो भाषाएं हैं उसको जोड़ा गया है कि प्राथमिक स्तर से शुरू होकर ये हायर सेकेंडरी लेवल तक चलता रहेगा, यानी सिर्फ हम अंग्रेजी पर निर्भर ना रहें या हिंदी पर निर्भर ना रहें, जो भारत की अन्य भाषाएं हैं अलग अलग राज्यों में उसका भी समावेश हो इसमें। और जो छात्र स्कूल से पढ़ के आ रहा है, मान लीजिए गुजराती मीडियम से पढ़ के आया, मलयालम मीडियम से पढ़ के आया, तो उसको आगे भी ग्रेजुएशन या हायर सेकेंडरी हायर एजुकेशन में एम ए लेवल पर दिक्कत ना हो, साइंस में दिक्कत ना हो, टेक्नोलॉजी में दिक्कत ना हो, मेडिकल वगैरह में, तो इसलिए प्राथमिक शिक्षा से लेकर हायर सेकेंड हायर एजुकेशन तक, यानी एम ए पी एच डी तक, टेक्निकल एजुकेशन तक जो है भारतीय भाषाओं का प्रयोग होना चाहिए। ये तो हुई बात, अगले पर चलिए। ये तो हुई बात कि N E P twenty twenty में भाषा से संबंधित क्या मुख्य बिंदु है। अब हम जब भाषा कहते हैं तो आपने देखा कि हमने कई शब्दों का प्रयोग किया। एक तो मातृभाषा, घर की भाषा, भाषा और बोली का तो नहीं आ, मैंने इस्तेमाल किया, लेकिन आ, बोलियां भी होती हैं, भाषाओं की शैलियां भी होती हैं। तो जब हम कहते हैं क्षेत्रीय भाषा, ये शब्द भी प्रयोग किया जाता है। फिर शास्त्रीय भाषाएं हैं, क्लासिकल भाषाएं, तो इनमें अंतर क्या है, इससे हम क्या समझते हैं, ये भी आपको समझना होगा। तो सभी भाषाएं, दुनिया की जितनी भी भाषाएं हैं, वो शुरू होती हैं मातृभाषा के रूप में, यानी विश्व की जितनी भी छह हज़ार से ऊपर की भाषाएं हैं वो सभी अनिवार्य रूप से मातृभाषा है, यानी वो भाषा जो बच्चा माँ से सीखता है। तो मातृभाषा पहले आती है और कुछ मातृभाषाएं भाषाएं बन जाती हैं। तो भाषा भाषा जो है वो एब्स्ट्रैक्ट है, भाषा को आप यथार्थ नहीं है, वो सच्चाई नहीं है। भाषा एक एब्स्ट्रैक्ट अमूर्त रूप है, वो सोशल कंस्ट्रक्ट है, सामाजिक संरचना है। लेकिन जो दिखाई देती है, सुनाई देती है, वो है मातृभाषा, बोलियां। और इन्हीं बोलियों में से, इन्हीं मातृभाषाओं में से जिसका प्रयोग शिक्षा में, प्रशासन में, मास मीडिया में और जुडिशरी में होने लगता है, जिसका एक स्टैंडर्ड रूप बन जाता है लिखित रूप से, जिसका ग्रामर बन जाता है, डिक्शनरी बन जाती है, और शिक्षा, मास मीडिया, एडमिनिस्ट्रेशन, जुडिशरी में जिस मातृभाषा का प्रयोग होने लगता है उसको हम भाषा कहते हैं। तो भाषा शुरू होती है मातृभाषा के रूप में, बोली के रूप में। जैसे हिंदी का आप देखें अगर तो पाएंगे कि हिंदी में कई बोलियां हैं, हिंदी के भाषा के अंतर्गत कई मातृभाषाएं हैं। अवधी है, बघेली है, छत्तीसगढ़ी है, बुंदेली है, बंजारी है, गढ़वाली, कुमाऊनी, ऐसे करके छप्पन मातृभाषाएं हैं। अगर आप देखें तो आपको गुजराती में भी मिलेंगे कि मान लीजिए कच्छी बोली मिलेगी आपको, मातृभाषा मिलेगी। इस तरह सब सभी में है। बांग्ला में आप देखेंगे तो बांग्ला में आपको राजवंशी मिलेगी एक मातृभाषा, चकमा मिलेगी मातृभाषा। तो भाषा बांग्ला है या भाषा गुजराती है, उसके अंदर मान लीजिए कच्छी भी आ गया, काठियावाड़ी भी या सौराष्ट्री भी, ऐसे करके सूरती, बड़ोदिया, ऐसे करके मातृभाषाएं भी आ गई। लेकिन भाषा इनमें से एक बोली, तो गुजराती भी एक मातृभाषा है, कच्छी भी मातृभाषा है, लेकिन इसमें से एक school education, mass media, administration में प्रयोग होने के कारण उसका स्टैंडर्ड रूप विकसित हो गया और वो भाषा कहलाई। फिर क्षेत्रीय भाषा की जो बात होती है, यानी भाषा एक किसी क्षेत्र विशेष में प्रयोग होती है तो वो क्षेत्रीय भाषा हो गई। जैसे मान लीजिए गुजरात, पूरे गुजरात प्रदेश में लगभग सभी जिलों में गुजराती का प्रयोग होता है, तो गुजराती भाषा भी है, मातृभाषा भी है और उस क्षेत्र विशेष की भाषा है, तो क्षेत्रीय भाषा भी है। और इसके बाद होती है कि एक राष्ट्र स्तर की भाषा होती है, राष्ट्रीय भाषा। तो भारत में एक राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है, भारत में बाईस राष्ट्रभाषाएं हैं, यानी जो संविधान की आठवीं सूची में सम्मिलित हैं वो सभी भाषाएं भारत की राष्ट्रभाषाएं हैं। राष्ट्रभाषाएं यानी राष्ट्रीय स्तर पर, वो किसी एक राज्य में प्रयोग की भाषा नहीं है बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर है, इसीलिए उनको राष्ट्रभाषा और कई राज्यों में होता है। हिंदी का प्रयोग दस राज्यों में होता है राजकीय भाषा के रूप में। तेलुगु का, गुजराती, मराठी का कई राज्यों में, गुजराती आपको यूनियन टेरिटरीज में प्रयोग होते हैं, प्रयोग होती है गुजराती भाषा। मान लीजिए दादरा नगर हवेली में आपको मिलेगा। इस तरह से कोंकणी का आ, आप पाएंगे कि दामन दीव में प्रयोग होता है। तो राष्ट्रीय स्तर पे कई राज्यों में फैली हुई भाषा को राष्ट्रभाषा कहते हैं और वो भाषाएं बाईस भाषाएं जो आठवीं सूची में शामिल है, वो सभी बाईस की बाईस हमारी राष्ट्रभाषाएं हैं, सिर्फ हिंदी एक राष्ट्रभाषा नहीं है। तो ये भाषा के विभेद हुए। अब होता है कि हम जब मदर टंग यानी मातृभाषा की बात करते हैं, अगले पर चलें तो आ, फिर आता है कि द्वितीय भाषा। तो द्वितीय भाषा में दो उसके भेद होते हैं। एक होता है कि सेकेंड language जिसको कहते हैं द्वितीय भाषा, और एक होती है विदेशी भाषा। तो वास्तव में विदेशी भाषा भी सेकेंड language है, वो भी द्वितीय भाषा है। यानी मातृभाषा के बाद की जो भी भाषा है, बच्चा पहले तो चार पांच साल की उम्र तक आते आते मातृभाषा में दक्ष हो जाता है, और मातृभाषा के बाद की जो भाषा होती है जिसको बच्चा सीखता है उसको हम अन्य भाषा कहते हैं। तो अन्य भाषा यानी अदर टंग में एक विदेशी भाषा हो गई और एक हो गई द्वितीय भाषा। द्वितीय भाषा वो भाषा है जिसको हम अपने देश के अंदर देख सकते हैं, सुन सकते हैं, उसका छोटे स्तर पर ही सही कहीं न कहीं प्रयोग करते हैं आमतौर पर, तो उसको द्वितीय भाषा कहते हैं। और ऐसी द्वितीय भाषा जिसका प्रयोग देश में आमतौर पर ना मास मीडिया में, ना एजुकेशन में, ना साइन बोर्ड में, ना जुडिशरी में, कहीं भी नहीं होता, तो वो द्वितीय भाषा विदेशी भाषा कहलाती है। जैसे एक गुजराती भाषा भाषी के लिए हिंदी द्वितीय भाषा है, कहीं ना कहीं हिंदी का प्रयोग देश के अंदर होता है। तमिल एक द्वितीय भाषा है गुजराती भाषी के लिए, क्योंकि तमिल का प्रयोग मास मीडिया, एजुकेशन वगैरह में कहीं ना कहीं होता है देश में। लेकिन जापानी द्वितीय भाषा तो है, लेकिन वो विदेशी भाषा है, क्योंकि ऐसी द्वितीय भाषा जिसका प्रयोग आमतौर पर किसी भी क्षेत्र में नहीं होता। तो जापानी हो या स्पेनिश हो, फ्रेंच हो, जर्मन हो, रूसी हो, ये सब विदेशी भाषा हो गई। अब हम ये अंतर क्यों करते हैं कि अन्य भाषा और मातृभाषा में? वो इसलिए जरूरी है कि मातृभाषा जो है वो अर्जित की जाती है, यानी प्रकृति ने कहिए या भगवान ने कहिए, ऐसी व्यवस्था की हुई है कि बच्चा जब पैदा होता है, और बल्कि बच्चे के पैदा होने से आ, करीब छठे या सातवें महीने में जब वो गर्भ में रहता है, तभी भाषा बच्चा समझने लगता है। भाषा की ध्वनियां जो माँ बोलती है, जो माँ गाती है, उसको भी ग्रहण करता है। ये वैज्ञानिक रूप से प्रमाणित है।
जी, वो पूरे शब्द नहीं जानता लेकिन वो उसको ग्रहण करता है, समझता है। तो बच्चे के दिमाग में पहले से ही जन्मजात ये आ, आ, क्या कहेंगे उसको आ, कि ये आ, संरचना होती है कि बच्चा पैदा होगा और जो भी भाषा बच्चा सुनेगा वो जरूर सीखेगा। तो इसीलिए वो भाषा अर्जित की जाती है बच्चा के अपने अंदर, उसके दिमाग के अंदर वो व्यवस्था है भाषा सीखने का, और जो भाषा सुनेगा माँ बाप के द्वारा तो उसी भाषा में बच्चा दक्ष हो जाएगा, यानी उसको अक्वायर कर लेगा, अर्जित कर लेगा, वो माँ बाप से उसको अर्जित करेगा। लेकिन द्वितीय भाषा में क्या होता है कि बच्चे को मेहनत करनी पड़ेगी, उसको सीखना पड़ेगा, उसको किताबों के माध्यम से सीखना पड़ेगा, स्कूल में सीखना पड़ेगा। वो सुनकर आता है, आ सकती है सुनकर भी, लेकिन वो उसके आमतौर पर उसके माहौल में नहीं है मातृभाषा के अलावा, इसीलिए उसके लिए विशेष प्रयास करना पड़ता है। तो एक को हम कहते हैं एक्विजिशन यानी अर्जित करना, और दूसरे को कहते हैं आ, उसको आ, कहते हैं लर्निंग को क्या कहेंगे, आ, शिक्षण, है ना, आ, शिक्षण अध्ययन से। तो अन्य भाषा सीखी जाती है और मातृभाषा अर्जित की जाती है, तो दोनों के तरीके अलग होंगे। इसलिए मातृभाषा का शिक्षण जब होता है तो उसमें क्या होगा कि बच्चा पहले ही भाषा अर्जित कर चुका है, वो सुन सकता है और समझ सकता है भाषा को और खुद बोल भी सकता है। इसीलिए उसको हम क्या सिखाएंगे, पहले उसको लिखना पढ़ना सिखाएंगे जब बच्चा स्कूल जाएगा। लेकिन अन्य भाषा में क्योंकि वो अपने घर और आसपास में अन्य भाषा को नहीं सुनता आमतौर पर, तो सुनने की उसकी क्षमता नहीं विकसित होती, और जब तक भाषा सुनेगा नहीं तो वो बोल नहीं पाएगा। इसीलिए अन्य भाषा शिक्षण के लिए जब बच्चा स्कूल जाएगा तो उसको हम पहले क्या करेंगे कि मौखिक भाषा, उसको भाषा सुनने की ट्रेनिंग देंगे, शिक्षण करेंगे, बच्चा को बच्चे को बोलने की प्रैक्टिस कराएंगे, तब भाषा सीखेगा। उसके बाद रीडिंग और राइटिंग होगा। तो अंतर ये हुआ कि मातृभाषा में पहले सुनना, बोलना, फिर लिखना, पढ़ना, और अन्य भाषा में क्या होगा कि पहले सुनना, बोलना, फिर लिखना, पढ़ना, ये क्रम बदल जाएगा। लेकिन ऐसा ना सोचे कि अगर अन्य भाषा है तो उस तो सीखेगा ही नहीं बच्चा और मातृभाषा की तरह नहीं सीख पाएगा, ऐसा नहीं है। अगर अन्य भाषा शिक्षण में भी ऐसी व्यवस्था हो कि जो वस्तुएं, जो चीजें, जो व्यवस्था मातृभाषा में है बच्चे के पास, वही अगर अन्य अन्य भाषा के लिए भी हो जाए तो बच्चा अन्य भाषा को भी अर्जित कर सकता है, अक्वायर कर सकता है आराम से, आनंद से, मातृभाषा की तरह, ना कि उसको विशेष प्रयास करना पड़ेगा सीखने के लिए अन्य भाषा को। तो मातृभाषा में क्या है, मातृभाषा के इंग्रेडिएंट्स क्या है, क्या चीजें उपलब्ध है मातृभाषा में बच्चे को, कि कोई बोलने वाला उसके आसपास हमेशा है, वो हो गया। बच्चे को गलतियां करने का मौका है, बोलने का, पहले कुछ शब्द बोलता है बच्चा, गलत उच्चारण करता है, फिर वाक्य बनाता है, वाक्य अच्छे नहीं होते हैं व्याकरण की दृष्टि से, लेकिन वो सुनते सुनते गलतियां करते करते खुद को सुधारते सुधारते तीन चार पांच साल की उम्र तक आते आते बच्चा जो है सही ढंग से अपनी भाषा, मातृभाषा बोलने लगता है। तो यही चीजें, यही एटमॉस्फेयर, यही एनवायरनमेंट अगर दूसरी भाषा के लिए, मान लीजिए किसी की मातृभाषा मराठी है और बच्चा आ, किसी स्कूल में है जहाँ का माध्यम आ, या तो माध्यम हो या विषय के रूप में गुजराती पढ़ाई जा रही है, तो बच्चा अगर लगातार गुजराती सुनेगा कई आ, आ, मौके पर, तो गुजराती सुनेगा, और अगर दोस्त हैं या क्लास में उसको बोलना ही है तो गलतियां करते करते कुछ भी बोलेगा, कोशिश करेगा, तो कुछ महीने में जरूर बच्चा गुजराती भी मातृभाषा की तरह ही अर्जित कर लेगा। मराठी बोलने वाला बच्चा या हिंदी जिसकी मातृभाषा है वो बच्चा भी अगर बहुत सुनेगा गुजराती, बोलेगा, बोलने के उसको मौके मिलेंगे, अवसर मिलेंगे, तो बच्चा भी मातृभाषा की तरह बोलने और सुनकर समझने लगेगा गुजराती। और आपको जब भाषा कोई आप बोल सकते हैं और सुनकर समझ सकते हैं, तो फिर लिपि कोई भी हो, लिखित भाषा आप समझ सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे आप देखें कि आजकल हम मोबाइल में चाहे गुजराती हो, तमिल हो, बंगाली हो, असमीज, Manipuri हो, हम क्या करते हैं, सब कुछ को रोमन में लिखते हैं, क्योंकि हमारे मोबाइल में वो फॉन्ट नहीं होती है। मान देवनागरी का है, है तो बांग्ला का भी है, गुजराती का भी है, लेकिन वो बहुत मुश्किल होता है कि उसको कन्वर्ट पहले इंग्लिश से दूसरे उसमें चेंज करो, फिर वहाँ स्पेलिंग ठीक करो, कई ऑप्शन आएंगे, तो कठिन होता है। तो हम सभी भाषा वाले क्या करते हैं, एस एम एस में, व्हाट्सएप में, सब जगह रोमन में अपनी भाषाओं को लिखते हैं। तो रोमन में लिख देने से आप किसी भाषा को नहीं समझ जाएंगे। अगर आपको किसी को हिंदी नहीं आती है, अगर वो सुनकर समझ नहीं सकता, बोलना नहीं जानता, और मान लीजिए तमिल उसकी मातृभाषा है, तो तमिल को अगर हम देवनागरी में लिख देंगे, और अगर तमिल किसी को आती है तो देवनागरी में होने से भी समझ जाएगा, और अगर रोमन में लिखेंगे तो भी समझ जाएगा, उर्दू में लिखेंगे तो भी समझ जाएगा। लेकिन जिसको तमिल बिल्कुल नहीं आती, उसको अगर मान लीजिए हिंदी भाषा को या गुजराती भाषा को हम तमिल लिपि में भी लिख देंगे, और किसी तमिलनाडु के व्यक्ति को जिसको तमिल नहीं आती है और गुजराती या हिंदी तमिल लिपि में भी लिखेंगे एस एम एस और बोर्ड पर कुछ भी, तो उसको समझ में नहीं आएगा। तो लिपि के कारण भाषा समझ में नहीं आती है। भाषा आती है कि अगर आपको सुनकर समझना और बोलने की शक्ति है, वो वो दक्षता है, तो लिपि कोई भी होगी तो आप समझ जाएंगे। लेकिन हमारे स्कूल क्षेत्र में क्या होता है कि हम पहला ही काम लिखने पढ़ने से शुरू करते हैं। अंग्रेजी भी हम पहले लिखना पढ़ना ए बी सी डी से शुरू करते हैं। तो अगर बच्चा मान लीजिए तीन साल चार साल की उम्र से अगर वो ये बोल सकता है और समझ सकता है कि what's your name, my name is Anil, where are you going बेटा, I am going to bathroom. मान लीजिए इस तरह के अंग्रेजी बोलने का उसको है अनुभव, तो वो जब लिखना पढ़ना सिखाएंगे तो वो जोड़ पाएगा, जो उसके ज्ञान है भाषा का वो लिखित भाषा के साथ जोड़ पाएगा। इसलिए क्रम बदलना जरूरी होता है अन्य भाषा में भी, कि पहले सुनना और आ, सुन बोलने की प्रैक्टिस करेंगे, तो जब सुनना और बोलना समझ में आ जाएगा तो मातृभाषा की तरह ही ठीक, क्योंकि दिमाग तो बच्चे के पास वही है, एक ही है। ऐसा तो नहीं है कि अंग्रेजी के लिए अलग सेल बना हुआ है दिमाग के अंदर, हिंदी के लिए अलग बना हुआ है, गुजराती के लिए अलग बना हुआ है, ऐसा नहीं है। वही न्यूरॉन, वही लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर ब्रेन के, और वही एमिगडेला और वही हाइपोथैलेमस, हिप्पोकैम्पस, सारे अंग जो हैं वो एक ही हैं। तो भाषा के लिए अलग अलग सेल नहीं बने हुए हैं अलग अलग भाषा के लिए, सभी एक ही एक ही जगह से काम संचालित होते हैं। तो मातृभाषा में जैसे हुआ वैसे ही दूसरी भाषा में भी होगा। तो अगर हम ये तरीके से भाषा सिखाने का काम करें, यानी मातृभाषा की तरह का एनवायरनमेंट, उसको परिवेश वातावरण दें, तो बच्चा अन्य भाषा, चाहे वो इंग्लिश हो, गुजराती हो, कोई भी दूसरी भाषा हो, आसानी से सीख जाएगा। इसीलिए इस ये बात भी पूरे डिटेल में नहीं है, लेकिन N E P twenty twenty में इसको भी बताया गया है कि ये मुश्किल नहीं है। यानी कि मातृभाषा का जो ज्ञान है वो द्वितीय भाषा सीखने में भी वही काम आता है। मातृभाषा अगर अच्छी है किसी की, मातृभाषा में दक्षता है, तो वो द्वितीय भाषा भी थोड़ा समय लगता है, मातृभाषा में आपको कम समय लगता है, लेकिन अन्य भाषा में प्रैक्टिस से ज़्यादा करनी पड़ती है, सुनना ज़्यादा पड़ता है, बोलना पड़ता है, गलतियां होती है सुधारना होता है, ये सब करते करते अन्य भाषा को भी अच्छी तरह से सीखा जा सकता है। जी, अगले स्लाइड पर चलें। एक महत्वपूर्ण बात आप देखेंगे कि जहाँ पे क्षेत्रीय भाषा की, मातृभाषा की बात होती है, उसके बाद ये है कि टीचिंग ऑफ languages कैसी होनी चाहिए। तो उसके लिए कहा गया है कि through innovative and experiential methods. मैं जो बता रहा था आपको कि बच्चे को जब सुनेगा बोलेगा तो उसमें क्या होगा, जब आप लिखते हैं तो उसमें अनुभव नहीं होता है, क्योंकि लिखित भाषा की अपनी परंपरा होती है। जब आप बोलते हैं तो सामने वाला आपको दिखाई देगा, उसका बात कर रहा है, आप कुछ क्लैरिफिकेशन पूछ सकते हैं, लेकिन जो भाषा लिख दी गई होती है, जो किताब होती है, उसके अलावा कुछ भी वहां नहीं होता। जो लिखा है उतना ही है, उसका कॉन्टेक्स्ट नहीं है। कॉन्टेक्स्ट कहाँ है? बच्चे के दिमाग के अंदर है, लेकिन लिखित भाषा में कॉन्टेक्स्ट मौजूद नहीं है, तो एक्सपीरियंस कहाँ से होगा? मान लीजिए आपकी टेक्स्ट बुक में आप कहानी रखते हैं सेकंड language में, इवन मदर टंग में भी, एक इग्लू की कहानी की इग्लू कैसे होते हैं, या अंटार्कटिका में क्या होता है, या वहाँ के जो जानवर हैं वो कैसे रहते हैं, वहाँ का भालू और वो क्या खाता है, या अलास्का में क्या होता है, या मान लीजिए कि कल्पना चावला स्पेस में गई तो वो क्या हुआ। ये क्या है कि बच्चे के कॉन्टेक्स्ट से संबंधित नहीं है। तो आप बच्चे को शब्द भी आएगा, वाक्य भी आएगा, लेकिन क्योंकि वो कॉन्टेक्स्ट नहीं है वहां पर, बच्चे के एक्सपीरियंस से, बच्चे के जो का जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, उससे बहुत अंतर है दोनों में। इसीलिए भाषा समझ के भी बच्चा ये कॉन्टेक्स्ट और कंटेंट कहानी की नहीं समझ पाएगा। इसीलिए क्या है, एक्सपीरियंशियल होना चाहिए, यानी बच्चे के जीवन से जुड़ी हुई कहानियां, जो भी आपका टेक्स्ट है वो बच्चे के अनुभव से, बच्चे के जो अभी का ज्ञान का स्तर है उससे, उसके अपने जीवन से जुड़ी हुई चीजों के बारे में होते हुए तब अगर भाषा का प्रयोग होगा तो बच्चा भाषा में दक्षता जरूर पालेगा। और इनोवेटिव का मतलब है कि उसमें आप जैसे टेक्स्ट बुक पे ही केंद्रित ना रह जाएं, आप फिल्म लाइए, वीडियोज लाइए। जैसे सुनने और बोलने की प्रैक्टिस करनी है या नए शब्द सीखने हैं तो कहानी में आप देंगे, मान लीजिए प्रेमचंद की कहानी दे दी आपने या महादेवी वर्मा की कविता दे दी, तो उसके शब्द इतने कठिन होंगे जो और अलग होंगे, जो आमतौर पर प्रयोग होता है हिंदी में वैसे शब्द आ, कम होंगे होंगे लेकिन बहुत सारे ऐसे शब्द होंगे साहित्य की भाषा के जो आम जीवन से संबंधित नहीं होंगे। तो आम जीवन से संबंधित शब्द, आम जीवन से संबंधित जो वाक्य विन्यास है, जो सिंटैक्स है, वाक्य की संरचना है, जैसे हम आ, प्रयोग करते हैं तो वो कहाँ मिलेगा, तो वो जो हमारे नाटक होते हैं, फिल्में होती हैं, गीत होते हैं, कहानियां होती हैं, उसमें मिलेगी वही संरचना बच्चे के जीवन से जुड़ी हुई। इसीलिए जोर दिया गया कि आप एक्सपीरियंशियल जब करेंगे तो फिल्म का, इसमें कहा गया कि थिएटर का, स्टोरी टेलिंग का, पोएट्री का, म्यूजिक का, इस सब का इस्तेमाल करेंगे, तो क्योंकि ये सभी में कॉन्टेक्स्ट होगा और सुनने और बोलने की क्षमता का भी विकास होगा। और इसीलिए इस तरह से ये ये पेडागोजी जो है उसमें क्या होगा कि एक्सपीरियंशियल होगा। अगर आप टेक्स्ट बुक के बाहर इन चीजों का भी प्रयोग करते हैं क्लास में पढ़ाने के लिए, ऑडियो, वीडियो, मल्टीमीडिया मटेरियल का, तो उससे दोनों काम होगा, बच्चे का ज्ञान भी अच्छा होगा और भाषा का भी जो कौशल है वो भी विकसित होगा। अगले स्लाइड पे चलें। आ, मैंने ये बता ग्यारह language acquisition and language learning, ये बता दिया आपको कि मातृभाषा हम अर्जित करते हैं, एक्वायर करते हैं, और अन्य भाषा जो है उसके लिए हमें विशेष श्रम करना पड़ता है, फॉर्मली सिखाया जाता है, फॉर्मली सीखा जाता है, तभी हम अन्य भाषा सीखते हैं। लेकिन अगर उसका भी एनवायरनमेंट मातृभाषा की तरह हो, जैसा कि मैंने पहले बताया, तो हम अन्य भाषा भी मातृभाषा की तरह अर्जित भी कर सकते हैं। अगले स्लाइड पे चलें।
इसको भी छोड़ देते हैं, मैंने समरी कर दिया है, आप बाद में पढ़ सकते हैं। फिर ये होता है कि कई बार आप देखते हैं कि भाषा में ज़्यादातर हमारी जो टेक्स्ट बुक होती है और टीचर भी जो काम करते हैं, हम सिर्फ वर्ड्स सिखाते हैं और ग्रामर सिखाते हैं। भाषा से हमारा अभी तक का जो है ये चलता है कि शब्द सीखना और ग्रामर सीखना ही भाषा सीखना है। वो बिल्कुल सच नहीं है, क्योंकि भाषा जो है वो एब्स्ट्रैक्ट है। जैसे ही आप कहते हैं भाषा, तो भाषा अपने आप में व्याकरण है, भाषा ही ग्रामर है। ऐसा नहीं है कि ग्रामर कोई भाषा से अलग चीज है या वोकैबुलरी भाषा से अलग चीज है। ग्रामर कहाँ होता है? ग्रामर को धारण करने के लिए शब्द चाहिए, शब्द में ही व्याकरण है और शब्द में ही व्याकरण है। शब्द जुड़ के वाक्य बनते हैं, तो वो पूरे पूरा वाक्य ही व्याकरण है। व्याकरण कोई अलग से होने वाली वस्तु नहीं है। जैसे मैं उदाहरण दूं आपको, तो हमारे दिमाग में क्या होता है कि जब हम भाषा अर्जित करते हैं बच्चे के तौर पर जब सीखते हैं तो हम कैटेगरीज बनाते हैं। <clears throat> बिना सी गुजराती, मराठी, हिंदी किसी भी भाषा के जो माता पिता होते हैं वो अपने बच्चे को कभी नहीं कहते। जैसे हिंदी वाले माता पिता हैं, उनका बच्चा होता है और बच्चा कह दे कि पापा तुम कहाँ जा रहे हो, तो कोई आ, आ, पापा ये नहीं कहता कि बेटा पापा सिंगुलर है और पापा सम, को सम्मान देते हैं इसलिए हो नहीं कह के हैं कहेंगे, पापा आप कहाँ जा रहे हैं। तो ये एक वचन तो है, लेकिन सम्मान देने के लिए बहुवचन का प्रयोग होगा। कोई ऐसे नहीं सिखाता। कोई नहीं बेटा, कोई कह दे कि मैंने खाना खा रहा था, तो कोई माता पिता बच्चे से नहीं कहता हिंदी भाषी बच्चे परिवार में कि बेटा खाना खा रहा था, खा रहा था कंटिन्यूअस टेंस है, एस्पेक्ट है, और ने का प्रयोग सिर्फ पूर्णकालिक क्रिया के साथ होता है। तो अगर मैंने खाना खा लिया तब तो ने कहते हम लगाते, लेकिन खा रहा था क्रिया चल रही है इसीलिए ने का प्रयोग नहीं होगा। ऐसे नहीं बोल, ऐसा किसी भी भाषा में, अंग्रेजी में भी कोई माता पिता ऐसा नहीं करता। इसका मतलब क्या है कि व्याकरण अलग से सिखाने की जरूरत नहीं है। कोई माता पिता शब्द नहीं, आप शब्द सिखा भी नहीं सकते अलग से। किसी भी शब्द का फिक्स्ड मीनिंग नहीं होता। कोई भी शब्द आप ले लें, आप शब्द की व्याख्या नहीं कर सकते, आप उसके परिभाषा नहीं कर सकते। जैसे आप ध्यान दीजिए, छोटे छोटे शब्द जो हमारे रोजमर्रा के शब्द हैं, मान लीजिए पानी, कुत्ता, बिल्ली, पेड़, घर। आज अभी अगर आपको कहूँ, आप कितने भी विद्वान हो, एम एड किया हो, पी एच डी किया हो, आप किसी को भी करके आप डेफिनेशन बताइए, परिभाषा कहिए, घर की परिभाषा, नहीं हो सकती, ठीक है ना। पेड़ की परिभाषा नहीं हो सकती, प्रेम, घृणा, हाथ, पैर, किसी की परिभाषा ही नहीं हो सकती, क्योंकि शब्द का नियत अर्थ नहीं होता। हर समय एक शब्द का एक ही अर्थ नहीं होता, तो वो संदर्भ से आता है। वो एक शब्द किसी अन्य शब्द के साथ जब आता है और प्रयोक्ता कौन है उसका, किस काल में बोल रहा है, संदर्भ क्या है, वहां से अर्थ आता है। मनुष्य के दिमाग में जो दो बोलने वाले और सुनने वाले हैं, चाहे वो शिक्षक हो या छात्र हो, पहले से उनके दिमाग में दुनिया के बारे में उनका अनुभव क्या है, उनका ज्ञान क्या है, उस आधार पर उन शब्दों का जो क्रम है वाक्य में, उसमें अर्थ आता है। वाक्य अर्थ नहीं देते हैं, हाँ थोड़ा सा अर्थ देते हैं, लेकिन बाकी अर्थ हम खुद लाते हैं। इसलिए क्या होता है, तो हम क्या करते हैं, बच्चे जब होते हैं तो सभी चीजों को कैटेगरी में करते हैं। नाउन, ये हम अलग से बोलते हैं, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव। बच्चे को सीखने के लिए ये सब शब्द की जरूरत नहीं है, ग्रामर की जरूरत नहीं है, लेकिन दिमाग के अंदर कैटेगरी दुनिया के बारे में बन जाता है कि ये ये चीजें, ये गुण होने से, है ना, जिस शब्द में ये ये गुण होंगे उसको संज्ञा कहेंगे, और जिसमें ये गुण होंगे उसको हम क्रिया कहेंगे, जिसमें इस तरह के गुण होंगे, मान लीजिए कि चार पैर है तो वो बिल्ली भी हो सकती है, कुत्ता भी हो सकता है, लेकिन जो गुर्राती है, जो जो गुर्राती है वो बिल्ली है, जो भौं भौं करता है तो वो, वो कुत्ता होगा, ठीक है ना। और जिसके दांत बड़े होते हैं और जो मीट खाना पसंद करता है, मनुष्य का साथी होता है, वफादार होता है, ये ये गुण भी हो गए तो वो कुत्ता होगा, वो बिल्ली नहीं होगी। गाय और घोड़े का अंतर भी करते हैं, तो घोड़े पे बैठ सकते हैं, गाय पे बैठते नहीं है। तो ये सब ज्ञान दुनिया के बारे में देख देख के जब होता है तब हम घोड़ा और गाय में अंतर करते हैं। गाय कह देने से कोई गाय नहीं समझ जाता, कोई बच्चा घोड़ा कह देने से नहीं समझ जाता। ये जब अनुभव उसका होता है तब तो सभी चीजों की कैटेगरी बनती चलती है दिमाग में। तो एक होती है एक तरह की कैटेगरी, और दूसरा होता है कि उस कैटेगरी में से एक शब्द ले लिए हमने, फिर उसको वाक्य में अरेंज करते हैं कि जैसे विचार आया पहले कि ये शरीर, तो मैं मैं का विचार, मैं शब्द नहीं आता है पहले, फिर हुआ खाने की क्रिया, और खाने की क्रिया तो कोई वस्तु, उसका विचार आया, और अभी तो काल का विचार आया। तो जिसको जो भाषा आती है इस विचार को वो जो दिमाग के अंदर शब्द है ना तरह तरह के, और शब्दों में ही व्याकरण भी निहित है कि एक वचन होगा कि द्विवचन होगा, और सकर्मक क्रिया है कि अकर्मक क्रिया है, वो सारा दिमाग के अंदर शब्द में ही जुड़ा होता है। व्याकरण अलग नहीं होता, बिना शब्द के व्याकरण हो ही नहीं सकता। जैसे आप एक वचन कहते हैं <coughs> तो कोई संज्ञा होगी तभी तो एक वचन होगा, कोई संज्ञा होगी तभी तो बहुवचन होगा, कोई क्रिया होगी, खाना शब्द होगा तभी तो उसका पास्ट टेंस होगा खाया, या फ्यूचर होगा खाऊंगा। तो क्रिया पहले, उसके साथ ही, ऐसा थोड़ी है कि ऊंगा अलग रहेगा या अलग रहेगा, ऐसा तो नहीं होगा। तो ये सब चीजें तो उस शब्द के साथ आती है, व्याकरण के जो बिंदु हैं। तो वो शब्दों को जब हम अरेंज करते हैं तब उस भाव को प्रकट करते हैं। इसलिए क्या जरूरी होता है कि भाषा के बारे में बताना हो गया। जब कि बहन जी थोड़ा खिसकिए, है ना, तो दिल्ली में कह देंगे तो बहन जी से वो गाली हो जाती है, उनको बुरा लगेगा, गुस्सा करेंगी, है ना। लेकिन कुछ किसी और जगह पर अन्य भाषाओं में हम कहेंगे किसी को बहन जी कहें तो उनको अच्छा लगता है कि बहन माना, बहन कहा और जी भी लगाया। लेकिन वही किसी जगह बहन जी नहीं कह सकते। किसी स्त्री को मान लीजिए थोड़ा उनका शरीर जो है थोड़ा वेट ज्यादा है, अगर कह देंगे आप मोटी हैं तो वो आप पिटाई खाएंगे, पिट जाएंगे। लेकिन कहेंगे हाँ आप तो बहुत स्वस्थ हैं, तो ये कहने से क्या होगा कि उनको बुरा नहीं लगेगा। बात एक ही है, स्वस्थ कहो तो मोटी है, मोटी कहो तो मोटी है, लेकिन वो सामाजिक हमारा परिवेश ऐसा है कि वो कहने से उनको बुरा नहीं लगेगा। तो सोशो लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस भी होना चाहिए, सिर्फ ग्रामर का ज्ञान नहीं। अगले उस पर चले। फिर होता है डिस्कोर्स कॉम्पिटेंस, यानी हम जब भाषा का प्रयोग करते हैं तो वाक्य वाक्य अलग अलग बोल के नहीं समझते हैं। किसी भी चीज को जो कई वाक्य होते हैं वो मिलकर एक अर्थ व्यक्त करते हैं। जैसे अभी मान लीजिए दो पैराग्राफ यहाँ है, तीन पैराग्राफ है, तो ये सब जब सारा ऊपर से नीचे तक दोनों तीनों पैराग्राफ मिलकर एक अलग अर्थ देते हैं। वाक्य के स्तर पर उनका अर्थ अलग होगा, वाक्य का पैराग्राफ अलग करेगा, लेकिन वो पूरी सामग्री जो है, चाहे वो बोलने में हो, मैंने कई बातें कही तो वाक्य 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 मेरे अलग अलग अर्थ होंगे उसके, लेकिन सारा कुछ मिलके भी है ना वो एक अर्थ व्यक्त करता है। उसको कहते हैं डिस्कोर्स, कि ये पैराग्राफ किससे जुड़ा था, इसका पिछले पैराग्राफ से क्या संबंध था, या जो पिछले बिंदु में कहा गया पिछले वाक्य में उसका अगले आने वाले वाक्य से क्या संबंध है, वो कैसे जुड़ा हुआ था, उस पिछले पैराग्राफ के जो विचार थे वो अगले पैराग्राफ से। तो डिस्कोर्स का कॉम्पिटेंस, यानी वाक्य वाक्य की ही बच्चा एनालिसिस करता रहेगा, सिर्फ शब्द का अर्थ समझेगा, एक एक शब्द का, एक एक वाक्य का, और पूरी जो कहानी है या कविता है या जो शिक्षक ने कहा उसके डिस्कोर्स यानी पूरे टेक्स्ट का उसका अर्थ नहीं समझेगा तो उसका ज्ञान अच्छा नहीं होगा। तो डिस्कोर्स कॉम्पिटेंस भी जरूरी होगी, यानी वाक्य के ऊपर की जो वाक्य से बड़ी संरचना जो है, यानी पैराग्राफ के स्तर पर, या जब हम बोलते हैं तो मान लीजिए पांच मिनट तक कुछ बोला, दस मिनट तक कुछ बोला, वाक्य कई वाक्यों का समूह मिलकर जो टेक्स्ट बनाते हैं उसको डिस्कोर्स कहते हैं। तो उसको समझना भी, उसमें दक्षता प्राप्त करना भी आवश्यक है, क्योंकि हमारी भाषा उसी के अनुसार बदलती भी है। जैसे हम जब ईमेल लिखते हैं तो अलग तरह की भाषा, अलग तरह के वाक्य की वाक्य संरचना होती है। जब हम व्हाट्सएप करते हैं तो अलग तरह की होती है। जब शिक्षक बोर्ड पे लिखता है कुछ बच्चे को समझाने के लिए तो अलग तरह का होता है। अगर हम छुट्टी के लिए आवेदन करते हैं, तो शब्द वही होंगे जो हम हर जगह प्रयोग करते हैं, वाक्य वही होंगे। हिंदी में आप कुछ भी करेंगे तो कोई आ, मैं आपको बताना चाहता हूं इसको और और किसी तरह से नहीं कह सकते, लेकिन अगर आवेदन होगा, एप्लीकेशन होगा, तो अलग होगा। इसी वाक्य को अन्य वाक्य से वाक्य से जोड़ के, है ना, शब्द थोड़े बदल सकते हैं। महोदय, है ना, निवेदित करना चाहता हूं कि, तो डिस्कोर्स के हिसाब से कि क्या कॉन्टेक्स्ट है पूरे टेक्स्ट का, उस हिसाब से भी भाषा का प्रयोग अलग अलग होता है। तो वो ज्ञान भी भाषा में जरूरी है, सिर्फ व्याकरण तक रहना नहीं। और अंतिम इसका अंग है स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटेंस, स्ट्रेटजी, है ना, क्या हम अप्रोच रखेंगे। मान लीजिए आपने कुछ बोलना शुरू किया, कुछ गलती हो गई, तो उसको सुधारेंगे कैसे, या जिसको आप कुछ कह रहे हैं वो समझ नहीं पाया तो आप तुरंत अपने, है ना, वाक्यों का चयन ऐसे करेंगे या शब्दों का कि उसको समझ में आ जाए तो उसको बदल लेना, या किसी ने कुछ कहा और आप समझ नहीं पाए, उसका गलत अर्थ समझ गए, तो आप पूछ के उसको ठीक करवाएंगे, आपका मतलब ये तो नहीं था, मैं, मैं मुझे तो ऐसा नहीं लगता। तो ये सब क्या है कि ये स्ट्रैटेजी है। एक मिनट, कुछ हाँ ऐड आता रहता है। तो एक ये तो स्ट्रैटेजी है कि जब हम कम्युनिकेट कर रहे हैं तो उसमें अगर ऐसा कुछ हो, गलत हो जाए या कम्युनिकेशन नष्ट हो जाए, ठीक से ना हो पा रहा हो, तो उसको कैसे तुरंत सुधार लें, इस तरह का जो ज्ञान है भाषा का वो भी वो भी वो भी सम्मिलित होना चाहिए। तब हम कहते हैं किसी भाषा में जब बच्चे को या बड़े को जब इस तरह की दक्षता प्राप्त हो जाती है इन चारों अंगों का, तब हम कहते हैं कि कोई व्यक्ति वास्तव में उस भाषा में दक्ष है, प्रोफिशिएंट है, यानी अपने आप हर सिचुएशन में लिख भी सकता है, बोल भी सकता है, सुनकर समझ भी सकता है, पढ़ भी सकता है कोई किसी नए विषय पर कुछ लिखा हुआ, तब हम कहते हैं कि वो कॉम्पिटेंट हुआ। लेकिन अगर सिर्फ हम शब्दावली पे रह जाएंगे, व्याकरण पे रह जाएंगे कि इसका सिनोनिम क्या है, इसका एंटोनिम क्या है, है ना, समानार्थक, विपरीतार्थक विपरीतार्थक और खाली जगह को भरने भरते, या एक्टिव वॉइस किसको कहते हैं, पैसिव वॉइस किसको कहते हैं, इसको एक्टिव को पैसिव में बदलो, ये करने से भाषाई दक्षता नहीं आएगी। तो थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला में इसलिए क्या होगा कि उद्देश्य ये है कि मातृभाषा का सहयोग लेते हुए, क्योंकि बच्चे का दिमाग मातृभाषा के लिए पहले बना हुआ है, और जो मातृभाषा में अगर बच्चा मातृभाषा में अच्छी तरह से पढ़ सकता है तो दूसरी मातृभाषा की तरह पढ़ाते हैं, यानी लिखना पढ़ना, लिखना, समानार्थक, ये सब मातृभाषा में बहुत जरूरी है, क्योंकि बच्चे को बोलना सुनना सब कुछ तो आ गया, लेकिन जो व्याकरण के जटिल है ना, कॉम्प्लेक्स पॉइंट्स हैं जो उसके व्याकरण में या शब्द हैं, क्योंकि शब्द भी बढ़ाना है ना, बच्चे को पांच साल की उम्र तक बहुत ज्यादा होगा तो मातृभाषा में दस से बारह हजार के आसपास शब्द आएंगे, लेकिन उसको तो आगे चलकर अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग विषयों के लिए भाषा का प्रयोग करना है, तो उसको तो कम से कम आ, कुछ नहीं तो कम से कम तीस हजार शब्द की जानकारी चाहिए। और शब्दों के अर्थ नियत नहीं होते, शब्दों के संदर्भ आ, है ना, संदर्भों से उसके अर्थ प्रकट होते हैं, वाक्य में कहाँ हुआ, किस संदर्भ में, तो ये सब भी सीखना होता है। इसीलिए मातृभाषा में व्याकरण का ज्ञान जरूरी है। शब्द के बारे में उसमें आप उसके रूप भी दे सकते हैं या अलंकार, छंद के प्रयोग, ये सब सिखाना जरूरी है। लेकिन अन्य भाषा में पहले उसको आपको दक्षता देनी है बोलने की, सुनकर समझने की, और अगर जब ये आ जाएगा तो बाकी काम भी बच्चा कर लेगा। इसीलिए थ्री language फार्मूला को अगर हम इस तरह से अप्लाई करते हैं कि मातृभाषा पर आधारित अन्य भाषाओं का ज्ञान एक क्रम में, तो तीनों भाषाओं में बच्चा दक्ष हो जाएगा। आगे चलिए सर। और अन्य भाषा और मातृभाषा में कुछ दो तीन वस्तुएं और भी हैं। एक को हम कहते हैं अंग्रेजी में, क्योंकि सारा कुछ भारत में अंग्रेजी पर निर्भर है और अभी तक तो नहीं किया गया हिंदी, हिंदी गुजराती, मराठी, तमिल वगैरह में, तो क्रिटिकल पीरियड कहते हैं। तो मातृभाषा में क्या होता है कि बच्चे का जब विकास हो रहा होता है तो तेरह चौदह साल की उम्र तक आते आते दिमाग परिपक्व हो जाता है, यानी जो न्यूरॉन की क्षमता है, जो तंत्रिका तंत्र की, वो थोड़ी पक्की हो जाती, कड़ी हो जाती है और बहुत ज्यादा बदलाव नहीं होता है। तो ऐसे पीरियड को, ऐसे काल, यानी बच्चे के जन्म से लेकर के तेरह चौदह साल की उम्र तक की जो पीरियड है उसको कहते हैं क्रिटिकल पीरियड, यानी भाषा का पूर्ण रूपेण विकास जो है वो इस उम्र तक परिपक्व हो जाता है। इसके बाद सीखते तो रहते हैं हम, लेकिन उस स्पीड से नहीं, सॉरी उस स्पीड और उस मास्टरी से नहीं जितना इस उम्र में सीखते हैं। तो इसलिए उसको कहते हैं क्रिटिकल पीरियड है, यानी जितना अनुभव भाषा का, भाषा सीखने का सारा काम इसी उम्र में हो जाए तो क्या होता है कि भाषा का, भाषा में पूरी दक्षता बच्चे को आ जाएगी, उसको इसलिए क्रिटिकल पीरियड। और दूसरी भाषा में इसको कहते हैं सेंसिटिव पीरियड। क्रिटिकल पीरियड मातृभाषा के लिए है और सेंसिटिव यानी दिमाग हमारा जो है वो दूसरी भाषा के आ, की ध्वनियों को, व्याकरण को, वाक्य संरचना को समझने के लिए, उसके लिए एक सेंसिटिव, जो सेंसिटिव होता है ना, दिमाग तैयार होता है, उसका एक आ, काल होता है, एक पीरियड होती है, और वो क्रिटिकल पीरियड से छोटा होता है। मान लीजिए पाँच से छह साल के, पाँच से सात साल के अंदर। तो अगर पाँच से सात साल के अंदर और तेरह से चौदह साल की उम्र तक ही अगर सेंसिटिव नहीं होगा दिमाग, यानी सारा काम दूसरी दूसरी भाषा में आप नहीं करवाएंगे बच्चे से, जितना लेट होगा उतना दिमाग कम सेंसिटिव होगा दूसरी भाषाओं के लिए, तो उसको इसलिए सेंसिटिव पीरियड कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि कई बार लोग होते हैं, जैसे मान लीजिए मेरी मातृभाषा में, आ, मैं चूंकि हिंदी पढ़ा है इसलिए मेरी हिंदी इंग्लिश अलग तरह की है, लेकिन आम आदमी जो मैथिली बोलने वाले लोग हैं या गुजराती बोलने वाले लोग हैं, आप देखेंगे कि उनमें जिस तरह से हिंदी में होता है ना श का प्रयोग, उस तरह से हमारी भाषाओं में, इन भाषाओं में नहीं होता। इसलिए हम कोशिश को भी कोशिश बोलेंगे, शेष को शेष बोलेंगे मैथिली वाले। वही बांग्ला वाले जो हैं वो आ, सफल को सफल बोलेंगे, स को भी श बोलेंगे, है ना। मान लीजिए किसी का नाम सपना है लड़की का, तो उसको सपना बोलेंगे, स को श कर देंगे। मैथिली वाले श को स कर देंगे, स्टेशन को स्टेशन बोलेंगे, शिप को शिप बोलेंगे। तो क्या होता है, क्योंकि वो जो क्रिटिकल पीरियड है और वो जो सेंसिटिव पीरियड है वो बीत चुका। जब कोई हिंदी वाला बांग्ला सीखता है या इंग्लिश सीखता है, और मान लीजिए ये पाँच सात साल की जो उम्र थी उसकी, तेरह चौदह साल की उम्र के पहले का जो पाँच सात पाँच से सात साल का पीरियड वो बीत गया। उसके बाद जब आप दूसरी भाषा सीखेंगे तो आपकी मातृभाषा का ज्ञान इतना पक्का और जम गया है दिमाग में कि मातृभाषा का ही जो जो प्रयोग करते हैं आप, जो भी आपकी आदत है, वही दूसरी भाषा पर भी दिखने लगता है। इसीलिए हम ये गलतियां करते रहते हैं बड़े होके भी। इंग्लिश में एम ए करके भी लोग इंग्लिश को इंग्लिश बोलते हैं, इंग्लिश स बोलते हैं। गुजराती वाले उनका श का प्रयोग है ना ज्यादा करते हैं, थोड़ा श सबको, बांग्ला से थोड़ा कम, लेकिन स का भी श जैसा लगेगा आपको, है ना, कि सारे लोग तो चले गए, ऐसा सारे लोग नहीं होगा, सारे लोग श जैसा लगेगा। और बांग्ला बोले, बोलेगा सारे सारे लोग चले गए, तो इस तरह का वो रह ही जाता है उनका। एम ए भी कर लें क्योंकि बाद में उन्होंने सीखना शुरू किया, तो इसलिए सेंसिटिव, तो दूसरी भाषा के लिए भी ये समय अच्छा होता है। और जो उच्चारण का होता है उसका सेंसिटिव पीरियड बहुत छोटा होता है। मतलब बच्चे मान लीजिए ग्यारह बारह साल की उम्र तक मातृभाषा में अगर उस वो दक्ष हो गया, वो सीख गया, अगर तब आप दूसरी भाषा सिखाएंगे उसको तो ध्वनि का जो अंतर है ना वो बहुत मुश्किल से सीख पाता है बच्चा। ये अंतर करना कि इंग्लिश में ये ध्वनि का उच्चारण ऐसे होता है, अपनी मातृभाषा का ही जो भी उसकी आदत है वही करता रहेगा, इसलिए ज्यादा मेहनत लगती है। इसलिए उस पीरियड को कहा गया सेंसिटिव पीरियड। आगे चलें सर। फिर होता है कि जब हम चाहे स्कूल में करें, मातृभाषा में करते हैं या अन्य भाषा में, उसको वही अंग्रेजी की मजबूरी है, माफ कीजिएगा, हिंदी का शब्द अभी तक नहीं बनाया किसी ने, आ, उसको कहते हैं इनपुट, यानी जो बाहर से जा रहा है लिखित रूप से या उच्चारित रूप से सुनकर या पढ़कर बच्चे के कान में या आंखों से, तो क्या होता है उसको इनपुट ये है कि इनपुट जितना मिलेगा उतना सीखेगा बच्चा। और कैसा इनपुट? कॉम्प्रिहेंसिबल, बच्चे को के समझने लायक। मान लीजिए आप एम ए सभी लोग बी एड किए हुए हैं, सभी ग्रेजुएट हैं। अगर कोई, मैं अभी बात करता कि हिंदी में इतने स्वर हैं, इतने व्यंजन हैं, और अ इसको कहते हैं, अ ऐसे लिखते हैं, क ऐसे लिखते हैं, या गिनती एक होता है, दो होता है, तीन, मैं ऐसी बातें करता रहता एक घंटे तक, तो क्या होता, इनपुट तो आपको जा रहा होता, लेकिन वो कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं होता, समझ में नहीं आता।
इसलिए नहीं आता क्योंकि आपके स्तर से, आपके लेवल से बहुत नीचे है। तो ये दिमाग की आदत है, दिमाग हमारा बना ही ऐसा है कि हम कान से, आंख से, सभी सेंस ऑर्गन से वही चीज हम अपने दिमाग के अंदर ले जाते हैं और उसको बिठाते हैं वहां जो कॉम्प्रिहेंसिबल होता है, ठीक है ना। अगर बहुत नीचे होगा हमारे उस लेवल से तो तब भी वो दिमाग में नहीं रुकेगा, मतलब आप बोर होके इधर उधर देखेंगे वो चला जाएगा। और अगर बहुत उससे ऊपर भी हो आपके स्तर से तब भी वो कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं होगा। अगर मैं मान लीजिए सारी भाषा केमिस्ट्री की बात करता रहता कि केमिस्ट्री में अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, परमाणु में प्रोटॉन होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है, पॉजिट्रॉन होता है, और सोडियम और क्लोरीन का आयन मिलके सोडियम क्लोराइड बनाता है। एच टू ओ में है ना तो दो अणु रहेंगे, हाइड्रोजन के एक अणु रहेगा ऑक्सीजन का, क्योंकि ऑक्सीजन की वैलेंसी जो है वो दो है, हाइड्रोजन की एक है, इस तरह से पानी बनता है एच टू ओ। अगर मैं ऐसी बात करता है एक घंटे तक और आप सब में से नहीं होंगे इस विषय के, तो क्या होता कि आप सुनते तो लेकिन आप समझते नहीं, क्योंकि ये आपके लेवल से अलग और बहुत ऊपर हो जाता। इसलिए बच्चे का जो स्तर है, जिस क्लास में है, जो उसका अनुभव है, है ना, उसके वो उसका अभी का लेवल, आज की इस समय बच्चा किस स्तर पर है, उससे जरा सा ऊपर का लेवल हो। आप चाहे शब्द का करा रहे हो ज्ञान, पढ़ने का करा रहे हो, या किसी भाषा के माध्यम से विज्ञान का कर रहे हो, गणित का गणित की पढ़ाई कर रहे हो, तो भी क्या है कि बच्चे के वर्तमान स्तर से जरा सा ऊपर का स्तर, ना नीचे होना चाहिए ना बहुत ऊपर, जरा सा ऊपर, क्योंकि चैलेंजिंग होगा कोई भी इनपुट तभी वो दिमाग के अंदर जाएगा। कोई भी इनपुट कॉम्प्रिहेंसिबल बनता है जब मनुष्य के स्तर से थोड़ा सा ऊपर, यानी चैलेंजिंग हो और इंटरेस्टिंग हो, यूजफुल हो, है ना। ये तो अर्थ होना चाहिए, यानी किसी काम का होना चाहिए वो इंफॉर्मेशन, वो इनपुट। और दूसरा ये कि चैलेंजिंग हो। दिमाग हर वक्त खोजता है। अगर आप सब चीज आसान कर देंगे, आपको हाथ ना हिलाना पड़े, आ, आ, पैर ना चलाना पड़े और खाना कोई मुंह में डालता रहे, मनुष्य मर जाएगा, ठीक है ना। उसको क्या है कि चैलेंज चाहिए, उसको हर वक्त कुछ खुद से करने का चाहिए। अगर एक ही चीज आप बार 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 रोज करते रहेंगे, आपका शरीर अस्वस्थ हो जाएगा, दिमाग मर जाएगा, क्योंकि चैलेंज खोजता है दिमाग। ये आदत है, हम बने ही ऐसे हैं। और दो लाख साल पहले और जब भी मनुष्य की वर्तमान प्रजाति, हमारा दिमाग ही ऐसा बना है परिवेश के कारण कि चैलेंज थोड़ा चाहिए, लेकिन थोड़ा चैलेंज, बहुत ज्यादा चैलेंज हो जाएगा तो उसके नीचे दब के मर जाएगा, चाहे बच्चा हो या बड़ा हो। थोड़ा <clears throat> थोड़ा सा चैलेंज होना जरूरी होता है। तो ऐसा इनपुट, तो आपकी कहानी मान लीजिए किताब की ऐसी है कि वो बहुत ऊपर का स्तर का है, बच्चा है क्लास तीन में मान लीजिए, और आपने कहानी रख दी कि छुआछूत, बाबा साहब अम्बेडकर के जमाने में छुआछूत का क्या था। क्लास तीन का बच्चा ना उसके संदर्भ से, ना उसके आसपास से, ना उसके अनुभव से, कहीं से भी ये जुड़ा नहीं है, तो क्या होगा, बहुत ऊंचे स्तर का हो जाएगा। या विवाह की क्या परंपराएं होती हैं, क्लास दो तीन चार के बच्चे को जो विवाह ही नहीं समझता उसके बारे में पूरी कहानी होगी या कविता होगी कि स्वर्ण, सोना, गोल्ड का क्या महत्व है जीवन और मृत्यु में, गोल्ड का है ना, सोना कैसे काम आता है, सोना को लेकर क्या क्या हुआ विभिन्न देशों में। बच्चे जिसने सोना देखा भी ना हो, मान कई ऐसे समुदाय होते हैं जहाँ चांदी का प्रयोग ज्यादा होता है और सोना तो उस उम्र में बहुत कम ही देखते हैं बच्चे। तो अब ऐसी कविता होगी कोई तो क्या होगा, और जीवन के बारे में, मृत्यु के बारे में कविता, तो वो, वो बहुत चैलेंजिंग हो जाएगा, बहुत ऊपर हो जाएगा। या क्लास तीन चार के बच्चे को आप कहेंगे बतख उड़ पानी आ जल पर चल सुबह टहल, ऐसी कविताएं देने लगेंगे तो क्या होगा, उसके बहुत नीचे के स्तर का हो जाएगा, तो वो भी कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं होगा। इसलिए भाषा शिक्षण में ये बहुत जरूरी होता है कि आपकी जो कहानी हो, कविता हो, जो आप बोलें, आपके शब्दों का चयन, टीचर का जो इंटरेक्शन होगा, जो टास्क होंगे आपके, वो कॉम्प्रिहेंसिबल हो उस लेवल का। आगे चलिए थोड़ा। फिर होता है अफेक्टिव फिल्टर कहते हैं। अफेक्टिव यानी जो हमारे इमोशन से जुड़े हुए हैं, जैसे डर है ना, भय, डर, चिंता, परेशानी, उलझन, प्रेम, घृणा, द्वेष, ये सब अफेक्टिव फिल्टर है। तो दिमाग में क्या होता है कि एक अफेक्टिव दिमाग जो है वो दूर करता चलता है, जहाँ मतलब जो बुरी चीजें हैं, बुरी भावनाएं हैं इमोशन के, उसको दूर रखता है ताकि दिमाग मरे ना। दिमाग को चाहिए शांति हर, और परिवेश के कारण वो ज्यादा एक्टिव होगा तो हर वक्त वो यही सोचेगा, बोलने के पहले, जवाब देने के पहले, कुछ लिखने के पहले, पढ़ने के पहले वो मॉनिटरिंग करने लगेगा कि मैं गलत तो नहीं हो जाऊंगा, सही नहीं, ऐसा होगा वैसा होगा। तो वो कुछ बच्चे आप देखते हो ना क्लास में ऐसा, टीचर जी हाँ ऐसा, वो उसके मॉनिटर करने लगता है अपना व्यवहार जो है उसका भाषा का। बहुत सारी ऐसी चीजें हो जाती हैं, ऐसे करेगा तो वो मॉनिटरिंग होने लगती है। आ, मैं तो कह रहा था ऐसा, तो क्या होगा, भाषा के की का जो उसका परफॉर्मेंस है आ, वो बाधित हो जाएगा। तो मॉनिटर बहुत एक्टिव भी नहीं होना चाहिए, और मॉनिटर का प्रयोग बिल्कुल ना हो तब भी क्या होगा कि कोई ध्यान ही नहीं देगा कि मैं जो बोल रहा हूँ वो कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, जो पूछा गया था उसके जवाब के हिसाब से सही है कि नहीं है, वो सोचेगा ही नहीं, मॉनिटर करेगा ही नहीं, लिखेगा। तो इसलिए आप देखते होंगे कोई कुछ का कुछ लिख देता है, आप पूछेंगे इस पर एप्लीकेशन लिखो, निबंध लिखो, वो किसी और चीज पर करते, क्योंकि उसका मॉनिटर चाहिए कि जो जो मैंने बताया आपको, इन सब का समावेश करने से क्या होगा कि जो इनटेक है वो अपटेक बन के दिमाग में बच्चे को हमेशा उसके रहेगा और इस तरह से बच्चा जो है वो द्वितीय भाषा में, तृतीय भाषा में स्वतंत्र रूप से उस भाषा का प्रयोग करने में दक्ष हो जाएगा, सक्षम हो जाएगा। यही शिक्षा का उद्देश्य है, भाषा शिक्षा का।